Hello guys, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपके लिए एक नया टॉपिक लेकर आई हूँ जिसका नाम है DNA Fingerprinting. आज हम बात करने वाले हैं DNA Fingerprinting के बारे में। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, वीडियो को एंड तक जरूर देखना, ठीक है। सो जो DNA Fingerprinting है इसकी खोज किसने की थी? इसकी खोज जो है वो सर एलेक जेफरी ने की थी। सर एलेक जेफरीज ने DNA Fingerprinting को डिस्कवर किया था, लेकिन उन्होंने इसकी डिस्कवरी क्यों की, उनको क्या जरूरत थी ये सब करने की? सो, क्या था, जैसे आपने सुना होगा कि क्राइम केसेस होते हैं, रेप केसेस होते हैं, तो उसमें क्या होता है, मान लो हम किसी क्राइम एरिया पे गए, वहां पे हमें एक पर्सन मिला, उसकी डेथ हो चुकी है, उसका मर्डर हुआ है, ठीक है। इसी प्रकार क्या हुआ, उस क्राइम एरिया में दो ब्लड सैंपल मिले, एक तो वो उसका है जिसका मर्डर हुआ है, लेकिन एक किसी और का है, मतलब जिसने उसका मर्डर किया है वो उसका है, ठीक है। सो हमने वो वहां से सैंपल लिया, उस सैंपल की हमने DNA Fingerprinting की और उसके बेसिस पे हमें पता चल गया कि वो पर्सन कौन है, ठीक है। सो इस तरह के केसेस को सॉल्व करने के लिए सर एलेक जेफरी ने DNA Fingerprinting की खोज की, ठीक है। सो जो ये DNA Fingerprinting है ये क्या है, ये एक मेथड है, मतलब ये एक केमिकल टेस्ट है, या हम इसको बोल सकते हैं कि एक लेबोरेटरी टेक्निक है जिसको यूज करके हम एक इंडिविजुअल के आइडेंटिटी को पता कर सकते हैं, मतलब हम उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं उसके डीएनए को यूज करके। क्योंकि आपको पता है कि हम जितने भी ह्यूमन बींग्स हैं, हमारे अंदर का जो डीएनए होता है वो 99.9% वो सेम होता है, ठीक है। बाकी का जो 0.1% जो डीएनए है उसके बेसिस पे हम एक दूसरे से अलग हैं और उसी डीएनए को यूज करके हम DNA Fingerprinting करते हैं, ठीक है। सो जो ये DNA Fingerprinting है इसको हम DNA Profiling भी बोलते हैं और इसको जेनेटिक फिंगरप्रिंटिंग भी बोलते हैं, ठीक है। सो DNA Fingerprinting की जगह पे अगर आपसे पूछा जाए कि DNA Profiling क्या होती है या फिर जेनेटिक फिंगरप्रिंटिंग क्या होती है, तो आपको DNA Fingerprinting के बारे में ही बताना है, ठीक है। अगर किसी केस में ऐसा होता है एक इंडिविजुअल की जगह एक पूरी स्पीसीज के बारे में पता लगाना हो, मतलब पूरी स्पीसीज को आइडेंटिफाई करना हो, तो उस केस में जो DNA Fingerprinting होती है उसको हम बोलते हैं डीएनए बार कोडिंग, ठीक है। मतलब उसमें पूरी स्पीसीज का पता लगाया जा रहा है रादर देन इंडिविजुअल, ठीक है। मतलब एक सिंगल पर्सन की बजाय उसमें एक कम्युनिटी का पता लगाया जा रहा है, तो उस केस में जो DNA Fingerprinting होगी उसको हम बोलेंगे डीएनए बार कोडिंग, ठीक है। अब जो ये DNA Fingerprinting होती है इसको क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन में यूज किया जाता है। मैंने आपको बताया कि क्राइम केसेस को सॉल्व करने के लिए, या फिर इसको पैटर्निटी टेस्टिंग में भी यूज किया जाता है। कई बार आपने सुना होगा, आप टीवी सीरियल्स देखते हैं तो उसमें आप सुनते होंगे कि ये मेरा बेटा नहीं है। आपने किसी को बोलते सुना होगा कि ये मेरा बेटा नहीं है या ये मेरा बाप नहीं है, मतलब इस तरह के जो केसेस होती हैं उसमें क्या होता है, पैटर्निटी टेस्ट होता है। उसमें बच्चे का भी सैंपल लिया जाता है और उसके फादर का भी, मदर का भी मतलब सैंपल लिया जाता है। उसको एनालाइज करके, मतलब फिंगरप्रिंटिंग करवा के उसकी, उससे पता लगाया जाता है कि ये इसका बच्चा है या नहीं है, ठीक है। तो इस प्रकार की टेस्टिंग को हम बोलते हैं पैटर्निटी टेस्टिंग, या फिर अदर फॉरेंसिक एप्लीकेशंस में DNA Fingerprinting को यूज किया जाता है। अब जो ये DNA Fingerprinting जो है इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, मतलब इसका क्या मकसद है, इसको क्यों यूज किया जाता है, ठीक है। जो DNA Fingerprinting है इसको हम यूज करते हैं दो डीएनए फिंगरप्रिंट्स को मैच करवाने के लिए, ठीक है। इसमें क्या होता है, डीएनए का सैंपल लिया जाता है, ठीक है, मतलब नॉन इंडिविजुअल से एक लिया जाता है, अननोन इंडिविजुअल से और एक नॉन इंडिविजुअल से। इसको मैं समझाती हूँ आपको। नॉन इंडिविजुअल मतलब क्या होता है कि कहीं पे क्राइम केस हुआ, वहां पे जो ब्लड सैंपल मिला उसको हम बोल रहे हैं कि ये नॉन इंडिविजुअल का है। आपको, हमारे को पता है कि यहाँ पे जो सैंपल मिला उसी ने इस इंडिविजुअल का मर्डर किया है, मतलब जो वहां पे जो क्राइम हुआ है वो उसी पर्सन ने किया है। अब हम क्या करेंगे, जिसके ऊपर हमें शक है हम दूसरा डीएनए सैंपल उसका लेंगे और उन दोनों को मैच करवाएंगे DNA Fingerprinting के थ्रू। इसलिए जो DNA Fingerprinting का मेन ऑब्जेक्टिव यही होता है कि दो डीएनए सीक्वेंसेस को मैच करवाना। सो जो DNA Fingerprinting है इसकी डिस्कवरी किसने की थी, ब्रिटिश जेनेटिस्ट थे सर एलेक जेफरीज, ठीक है। इन्होंने 1984 में DNA Fingerprinting की डिस्कवरी की थी, ठीक है। अब मैंने आपको बताया कि जितने भी हम ह्यूमन बींग्स हैं, ठीक है, हमारी जो डीएनए की सीक्वेंस है वो सेम होती है हर पर्सन की। 99.9% जो है हमारी जो सीक्वेंस है डीएनए की वो सेम है, लेकिन उसमें से जो 0.1% रहती है वो क्या है, वो यूनिक है। मतलब उस 0.1% के बेसिस पे ही हम एक दूसरे से अलग हैं, ठीक है। इस डीएनए सीक्वेंस को हम बोलेंगे यूनिक डीएनए सीक्वेंस, ठीक है, एक्सेप्ट मोनोजाइगोटिक ट्विंस। जो मोनोजाइगोटिक ट्विंस होते हैं उसके केस में ये हो सकता है कि सेम हो, लेकिन मतलब और केसेस में ऐसा नहीं होता है। ये जो यूनिक डीएनए सीक्वेंस है, मतलब 99.9% जो डीएनए सीक्वेंस है वो सेम है हर इंडिविजुअल की, लेकिन 0.1% जो सीक्वेंस है उस डीएनए सीक्वेंस को हम बोलेंगे सैटेलाइट डीएनए, ठीक है। मतलब जो ये 0.1% जो डीएनए की सीक्वेंस है इसमें जो डीएनए होता है उसकी सीक्वेंसेस जो है वो रिपीट होती रहती है, मतलब ये रेपिटेटिव सीक्वेंस होती है इसमें, जिसको हम बोलते हैं सैटेलाइट डीएनए, ठीक है। अब क्या होता है, जो ये सैटेलाइट डीएनए है इसको दो कैटेगरीज में डिवाइड किया है, micro satellite and mini satellite, ठीक है। जो ये माइक्रो सैटेलाइट है इसको मिनी सैटेलाइट से किस तरह से अलग किया गया है, मतलब सैटेलाइट डीएनए को किस बेसिस पे दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। पहला है बेस कंपोजिशन, ठीक है।
बेस कंपोजिशन के बेस पे। बेस कंपोजिशन में क्या होता है कि जो माइक्रो सैटेलाइट होता है इसमें ए टी बेस पेयर जो है वो ज़्यादा होती है, एडिनाइन और थाइमाइन की सीक्वेंसेस जो है इसमें ज़्यादा होती है, लेकिन मिनी सैटेलाइट में ग्वाइनिन और साइटोसाइन बेस पेयर जो सीक्वेंस है वो ज़्यादा होती है, ठीक है। दूसरा है लेंथ ऑफ सेगमेंट, ठीक है। इसमें जो माइक्रो सैटेलाइट है इसमें दो से छः बेस पेयर की सीक्वेंस हो सकती है, मतलब दो जैसे ए टी, ठीक है, ये दो बेस पेयर हो गए, अगर ए टी ए टी इस तरह की सीक्वेंस है, मतलब ये चार हो गए, मतलब दो से छः के बीच में बेस पेयर की सीक्वेंस हो सकती है, इतना लंबा एक सेगमेंट हो सकता है माइक्रो सैटेलाइट में, ठीक है। और जो मिनी सैटेलाइट होता है उसमें ten to hundred base pair की लेंथ हो सकती है सेगमेंट की, मतलब दस से लेकर सौ बेस पेयर हो सकती हैं। और तीसरा है कि नंबर ऑफ रेपिटेटिव यूनिट्स, ठीक है, ये जो लेंथ है डीएनए के सेगमेंट की, मतलब जिस प्रकार ये बेस पेयर है ए टी ए टी, मान लो ये चार बेस पेयर्स हैं, ये कितनी बार रिपीट हो रहे हैं उसके बेसिस पे भी इन दोनों को अलग किया गया है। नंबर ऑफ रेपिटेटिव यूनिट्स मतलब दस हजार से एक लाख बेस पेयर लॉन्ग हो सकती है ये, मतलब जो ये दो से छः बेस पेयर की सीक्वेंस है ये इतनी बार रिपीट हो सकती है एक डीएनए में, ठीक है। इसी प्रकार जो ये मिनी सैटेलाइट है इसमें क्या होता है, इसमें पाँच सौ से तीस हजार बेस पेयर लॉन्ग हो सकती है। सो, जो ये रेपिटेटिव सीक्वेंसेस होती हैं इनको हम बोलते हैं वी एन टी आर, ठीक है। वी एन टी आर मतलब इसका मतलब है वेरिएबल नंबर टैंडम रिपीट्स, ठीक है। जो ये V N T R sequences होती हैं, मतलब जो ये डीएनए की सीक्वेंसेस होती हैं, यूनिक सीक्वेंसेस, ठीक है, इसको हम यूज करते हैं एज अ जेनेटिक मार्कर। जब पैटर्निटी टेस्टिंग की जाती है तो उसके केस में क्या होता है, इनको as a genetic marker use किया जाता है। जिस प्रकार हमारा फिंगरप्रिंट होता है, हमारा आधार कार्ड होता है, उसी प्रकार ये जो सीक्वेंसेस है ये हमारे जेनेटिक मार्कर है, ठीक है। अब हम देखते हैं कि किस प्रकार से DNA Fingerprinting जो है वो परफॉर्म होती है, किस प्रकार से लेबोरेटरी में ये प्रोसेस होता है। मान लीजिए हम एक क्राइम एरिया में गए, वहाँ पे एक इंडिविजुअल मिला, उसकी डेथ हुई है, मतलब उसका मर्डर हुआ है, और उसके साथ ही हमें कुछ सैंपल मिला ब्लड का। उस सैंपल को हमने कलेक्ट किया, ठीक है, हम लैब में ले आए और वहाँ पे आके हमने उसका डीएनए निकाल लिया, ठीक है। उस डीएनए को हमने निकाल लिया, उसकी हमने DNA Fingerprinting की, हमें पता चल गया कि ये जो पर्सन है, मतलब यहाँ पे जो हमें क्राइम साइट पे हमें जो सैंपल मिला, ठीक है, उसके अंदर जो सीक्वेंस है वो है टी ए टी ए, मतलब ये वाले सीक्वेंस उसके अंदर है, बाकी की सीक्वेंस जो 99.9% जो है वो तो सेम है, लेकिन 0.1% जो सीक्वेंस है उसमें T A T A sequence है, ये हमें पता चल गया। लेकिन हमें यह नहीं पता कि ये वाली सीक्वेंस जो है वो कितनी बार रिपीट हो रही है। ये हो सकता है ये 500 बार रिपीट हो रही हो, हो सकता है ये 10,000 बार रिपीट हो रही हो, लेकिन इसका हमें पता नहीं है, इसका पता हम बाद में लगाएंगे। लेकिन हमें यह पता चल गया है जो हमें सैंपल मिला उस एरिया में उसके अंदर ये सीक्वेंस प्रेजेंट है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हमारे को किसी दो इंडिविजुअल के ऊपर शक है, मतलब दो आदमियों के ऊपर हमें शक है, उसमें से जो पर्सन ए है उसका हम सैंपल लेंगे और जो पर्सन बी है उसका भी हम सैंपल लेंगे। अब हम दोनों के डीएनए का DNA Fingerprinting करेंगे और हम पता लगाएंगे कि कौन ऐसा पर्सन है जिसकी सीक्वेंस जो है वो इसके साथ मैच हो रही है, वो ही वो पर्सन वहां पे प्रेजेंट था क्राइम साइट पे, मतलब उसी ने उस इंडिविजुअल का मर्डर किया है, ठीक है। सो हम किस तरह से ये DNA Fingerprinting परफॉर्म करते हैं, अब हम एक एक करके सारे स्टेप डिस्कस करते हैं। So process of DNA fingerprinting किस तरह से होता है। पहला स्टेज है, मतलब पहला स्टेप है इसमें सैंपल कलेक्शन। हम सैंपल कलेक्ट करेंगे। मैंने आपको बताया कि हम क्राइम एरिया पे गए, वहां पे हमें सैंपल मिला, हमने सैंपल कलेक्ट कर लिया वहां से, ठीक है। वो सैंपल जो है वो सलाइवा की फॉर्म में भी हो सकता है, वो ब्लड की फॉर्म में हो सकता है, वो हेयर रूट्स की फॉर्म में भी हो सकता है। मतलब हमारा, आपको पता है कि जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उनकी जो बॉडी होती है वो सेल से मिलकर बनी हुई होती है और हर एक सेल में डीएनए प्रेजेंट होता है, ठीक है। सो बॉडी का कोई भी सेल हो उसमें डीएनए आपको जरूर मिलेगा, लेकिन मेनली जो होता है उसको हेयर फॉलिकल से लेते हैं या फिर ब्लड से लेते हैं, मोस्टली तो ब्लड से ही लिया जाता है। सो हम सैंपल कलेक्ट कर रहे हैं, हमारे केस में हमने ब्लड से सैंपल कलेक्ट किया, ठीक है। अब हमने सैंपल कलेक्ट कर लिया, अब हमने क्या करना है, उस ब्लड से हमने डीएनए को एक्सट्रैक्ट करना है, मतलब उस ब्लड से हमने डीएनए निकालना है। अब हम डीएनए की एनालिसिस से पहले डीएनए को निकालेंगे उस सैंपल से, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, जो डीएनए है मतलब वो एक सेल के अंदर है, आपको पता है सेल के अंदर ही डीएनए होता है, तो हमें उसको निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, पहले तो उसकी जो सेल की बाउंड्री है उसको तोड़ना पड़ेगा, उसके बाद जो सेल के अंदर न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस के अंदर जाके जेनेटिक मटेरियल होता है, मतलब न्यूक्लियस के अंदर डीएनए होता है। सो सेल की बाउंड्री तोड़नी पड़ेगी, उसके बाद जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है उसको भी तोड़ना पड़ेगा। अब क्या है, अब हमारे पास डीएनए जो है वो फ्री हो गया है, हमने सेल की वॉल, सेल मेम्ब्रेन भी तोड़ दी और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन भी तोड़ दी, उसके बाद जो डीएनए है वो फ्री है। अब हम क्या करेंगे, डीएनए को सेपरेट करेंगे, मतलब जो डीएनए, अब ऐसा तो है नहीं कि हमने एक एक चीज निकाल के उसको तोड़ दिया और साइड कर दिया, इतना बड़ा तो सेल है नहीं। अब जो हमने सेल को ब्रेक किया है, बाकी के जो पार्ट्स हैं उसको हम सेपरेट करेंगे डीएनए से, ठीक है।
इसको हम सेंट्रीफ्यूगेशन से करें। आपको पता है सेंट्रीफ्यूगेशन से क्या होता है, जो हैवियर पोर्शन होता है वो नीचे रह जाता है, जो हल्का होता है वो ऊपर रह जाता है, ठीक है। इस प्रकार जो सेल की जो बाकी की सेलुलर डेब्रिस है उनको डिस्कार्ड कर दिया जाता है, ठीक है। अब वो हमने उसको रिमूव कर दिया, हमने जो बाकी का पार्ट्स है उसको डिस्कार्ड कर दिया, हमारे पास क्या रह गया, हमारे पास रह गया डीएनए। डीएनए एक्सट्रैक्शन के लिए बहुत से मेथड्स यूज होते हैं, कुछ मैंने तीन मेथड के एग्जांपल ले रखे हैं, इसके बारे में फिर कभी डिस्कस करेंगे, ठीक है। जैसे कि क्लोरोफॉर्म एक्सट्रैक्शन है, सॉलिड फेज एक्सट्रैक्शन है और चिलेक्स एक्सट्रैक्शन है, ठीक है। ये वाले मेथड्स हम डीएनए को एक्सट्रैक्ट करने के लिए यूज कर सकते हैं। अब क्या होगा, अब हमारे पास डीएनए आ गया, अब डीएनए आ गया, अब ऐसा तो है नहीं हम पूरा डीएनए जो है उसको एनालाइज करेंगे। हम क्या करेंगे, इतना बड़ा डीएनए होता है उस डीएनए को हम डाइजेस्ट करवाएंगे रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम्स, ठीक है। मतलब हम उस डीएनए को छोटे छोटे पार्ट्स में ब्रेक करेंगे। रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस जो एंजाइम होता है ये क्या करता है, ये डीएनए को छोटे छोटे पीसेस में ब्रेक कर देता है। मतलब इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम मॉलिक्यूलर सीजर भी बोलते हैं, क्योंकि ये कैंची की तरह उस डीएनए को काटता है। अब डीएनए को काट दिया, डीएनए एक लॉन्ग थ्रेड होता है, उसको छोटे छोटे पीसेस में इसने काट दिया, ठीक है। मतलब जो ये डीएनए काटने के लिए जो हम मॉलिक्यूलर सीजर यूज कर रहे हैं, मतलब जो रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम है, ये डीएनए को पर्टिकुलर लोकेशन पे ही कट करता है। ऐसा नहीं कि जहां मन किया वहां काट दिया, इसके पास कुछ पर्टिकुलर लोकेशंस होती है वहां पे ये डीएनए को कट करेगा, ठीक है। अब हमारे पास डीएनए के बहुत सारे फ्रेगमेंट्स आ गए। अब हम उन डीएनए फ्रेगमेंट्स को सेपरेट करेंगे, मतलब जो डीएनए के छोटे छोटे पीसेस हमारे पास हैं उनको हम अलग अलग करेंगे उनके साइज के बेसिस पे, ठीक है। अब जो डीएनए के फ्रेगमेंट्स हैं उनको सेपरेट करने के लिए हम एक टेक्निक यूज करेंगे, हम एक प्रोसेस यूज करेंगे जिसको हम बोलते हैं जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस, ठीक है। जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस को यूज करके हम डीएनए को अलग अलग कर लेंगे, छोटे पार्ट्स को अलग और बड़े पार्ट्स को अलग, ठीक है। इसमें क्या होता है, एक प्लेट होती है जिसके अंदर वेल्स बने हुए होते हैं, ठीक है। हम उन वेल्स में डीएनए को अपलोड करेंगे, मतलब हम सैंपल अपलोड करेंगे और वहां से इलेक्ट्रिक करंट अप्लाई करेंगे, ठीक है। जब इलेक्ट्रिक करंट अप्लाई होगा तो जो छोटे जो पीसेस है डीएनए के वो जल्दी मूव करेंगे और जो लंबे होंगे वो थोड़ा धीरे मूव करेंगे, ठीक है। और जो लंबे होंगे वो पीछे रह जाएंगे और जो छोटे होंगे वो आगे निकल जाएंगे। इस प्रकार जो डीएनए के जो फ्रेगमेंट्स है वो एक दूसरे से अलग हो जाएंगे। अब इनको अलग करने के साथ साथ हम जो डीएनए का जो डबल स्टैंडर्ड स्ट्रक्चर होता है उसको भी हम अलग करेंगे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, जो डीएनए को लोड करते टाइम उसके साथ हम क्या मिला देंगे, उसके साथ हम एल्केलाइन सॉल्यूशन मिला देंगे, मतलब उसमें एक ऐसा एजेंट डाल देंगे जो उन डीएनए फ्रेगमेंट्स को एक सिंगल स्ट्रैंड में भी कन्वर्ट कर देगा। सो, हमें मतलब अलग अलग छोटे छोटे पीसेस भी मिल गए हैं और जो वो पीसेस हमें मिले हैं ये पीसेस हमें सिंगल स्टैंडर्ड फॉर्म में मिले हैं क्योंकि हमने इसमें एल्केलाइन सॉल्यूशन ऐड कर दिया था। उस सॉल्यूशन ने क्या किया, ये जो डबल स्टैंडर्ड डीएनए है इसको सिंगल स्टैंड में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है।
अब हमें सिंगल स्टैंडर्ड जो डीएनए है वो मिल गया है। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप है सदर्न ब्लॉटिंग। सदर्न ब्लॉटिंग में क्या होगा, जो डीएनए के फ्रेगमेंट हमने जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस प्लेट पे मतलब हमने अलग कर लिए, सेपरेट कर लिए हैं, मतलब उन फ्रेगमेंट्स को हम ट्रांसफर करेंगे नाइलॉन मेम्ब्रेन पे, ठीक है। फॉर एग्जांपल ये सैंपल्स है, ठीक है, ये सैंपल है क्राइम एरिया पे जो हमें मिला, और क्राइम एरिया पे जो सैंपल मिला ये वो है, ये सस्पेक्ट वन है और ये सस्पेक्ट टू है, ठीक है। अब जो हमने जो जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस करवाई उसमें जो डीएनए के फ्रेगमेंट्स हैं वो मूव किए, हमने इलेक्ट्रिक करंट अप्लाई किया। आपको होता है जो डीएनए होता है वो नेगेटिवली चार्ज होता है, तो वो पॉजिटिव चार्ज की तरफ भागेगा, ठीक है। और जो हमने जो करंट अप्लाई किया उसमें एक साइड जो है नेगेटिव चार्ज, नेगेटिव चार्ज है, दूसरी साइड जो है पॉजिटिव चार्ज है। तो डीएनए का सैंपल यहाँ पे अपलोड किया, इन वेल्स में हमने डीएनए का सैंपल डाला। इसी प्रकार इन तीनों के अलग अलग सैंपल डाल दिए, मतलब ये एक प्लेट है, मान लीजिए एक प्लेट है, एक एक वेल में हमने अलग अलग सैंपल डाल दिए, ठीक है। अब क्या हुआ, जो डीएनए के जो फ्रेगमेंट्स हैं वो मूव करना स्टार्ट किए, मतलब वो नेगेटिव चार्ज है वो पॉजिटिव चार्ज की तरफ आएंगे, तो वो यहाँ से मूव करना स्टार्ट किए। जो लंबे थे वो पीछे रह गए, मान लीजिए ये लंबे फ्रेगमेंट थे ये पीछे रह गए, और जो छोटे थे वो आगे निकल गए, ठीक है। इसी प्रकार इसमें भी जो लंबा था वो पीछे रह गया, छोटे थे वो आगे निकल गए, ये सबसे छोटे हैं। और इसी प्रकार बी जो हमने सैंपल लिया उसमें भी छोटे जो फ्रेगमेंट थे वो आगे निकल गए, जो लंबे थे वो पीछे रह गए। अब हमें पता चल गया है कि किसने इसका मर्डर किया है, ठीक है, मतलब उस इंडिविजुअल का मर्डर किया है। तो इसमें से जो सस्पेक्ट बी है उसकी जो सीक्वेंस है वो इसके साथ मैच हो रही है, लेकिन ये सब हमें अभी पता नहीं है, ये हमें दिखाई नहीं दे रहा है, ये प्रोसेस लैब में परफॉर्म हो रहा है लेकिन हमें दिख नहीं रहा है, ठीक है। अब इसके लिए क्या होगा, जो ये जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस जो प्लेट है इन सीक्वेंसेस को हम ट्रांसफर करेंगे नाइलॉन मेम्ब्रेन के ऊपर। अब वहां पे ये ट्रांसफर हो गई, मतलब इस प्लेट को हमने चिपका दिया नाइट्रोसेलुलोज पेपर के साथ, ठीक है। जो ये सीक्वेंस जो इसके ऊपर है ये उसके साथ अटैच हो गई, मतलब ये ट्रांसफर हो गई उस मेम्ब्रेन के ऊपर, ठीक है। अब ये सीक्वेंस जो है ये हमारे पास नाइलॉन मेम्ब्रेन के ऊपर आ गई। अब हम क्या करेंगे, जो ये सीक्वेंस है इस सीक्वेंस का पता लगाने के लिए कि मतलब कौन से जो फ्रेगमेंट है वो कहाँ पे है, ये हमें दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन हम इसको देखने के लिए अब हम क्या करेंगे, अब हम प्रोब्स बनाएंगे। सो हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा रेडियो लेबल्ड प्रोब हाइब्रिडाइजेशन, ठीक है। मतलब इन सीक्वेंसेस को हम देखने के लिए हम प्रोब्स की डिजाइन करेंगे, ठीक है। प्रोब्स का मतलब है जैसे हमारे पास सीक्वेंस है टी ए टी ए, ठीक है, ये सीक्वेंस है, तो इसका जो प्रोब होगा वो होगा ए टी ए टी। आपको पता है जो थाइमाइन होता है वो एडिनाइन के साथ बाइंड करता है और जो एडिनाइन होता है वो थाइमाइन के साथ बॉन्ड फॉर्म करता है। तो जो इसके अपोजिट जो सीक्वेंस होगी वो होगी प्रोब्स, उसको हम बोलते हैं प्रोब्स। हम रेडियो लेबल्ड प्रोब जो है वो डिजाइन करेंगे, ठीक है। अब हमें पता है कि जो हमारे पास जो एक सैंपल है उसके अंदर ये सीक्वेंस है, ठीक है। उस सीक्वेंस का पता लगाने के लिए हम प्रोब्स डिजाइन करेंगे। अब जो ये प्रोब्स है ये आपको पता है कि इसी के साथ बाइंड करेंगे, किसी और के साथ तो बाइंड नहीं करेंगे ना, तो ये इसके साथ बाइंड करेंगे, इसलिए हम इसको रेडियो लेबल डाई के साथ जो है रेडियो लेबल कर देंगे, ठीक है। सो जो नेक्स्ट स्टेप होगा वो होगा रेडियो लेबल प्रोब हाइब्रिडाइजेशन। हमने प्रोब बना लिए, अब हम क्या करेंगे, ये जो प्रोब्स हमने डिजाइन किए हैं इन प्रोब्स को हम डीएनए फ्रेगमेंट्स के साथ हाइब्रिडाइज करवाएंगे। मतलब जो नाइलॉन मेम्ब्रेन है उसको हम एक बाथ में डालेंगे, जिस बाथ में हमने क्या किया है प्रोब्स डाले हुए हैं। मतलब एक टब ले, फॉर एग्जांपल एक टब ले लो, एक टब के अंदर हमने ये प्रोब्स डाले हुए हैं मान लो, और जो हमारे पास जो शीट है नाइलॉन मेम्ब्रेन की, इस शीट को हम उसके अंदर डालेंगे ताकि जो वो प्रोब्स हैं वो उस शीट के ऊपर जो सीक्वेंस है उसके साथ वो अटैच हो सके। अब वो जो सीक्वेंस है वो उसके साथ अटैच हो गई और वो जो प्रोब्स है वो क्या है, रेडियो लेबल्ड है। वो रेडियो लेबल्ड है इसलिए जो सीक्वेंस है जहां जहां पे वो अटैच हुए वो चमकने लगेगा वो वाला एरिया। अब हम क्या करेंगे, अब हम उस एरिया को देखने के लिए हम उसकी ऑटो रेडियोग्राफी करेंगे, जिससे हमें पता चलेगा कि ये वाले जो फ्रेगमेंट्स है वो कहाँ पे है और कौन सी सीक्वेंस जो है वो उस सैंपल के साथ मैच हो रही है। सो नेक्स्ट स्टेप हमारा होगा detection of hybridised DNA fragments. वो जो डीएनए है वो हाइब्रिडाइज्ड हो गया इन प्रोब्स के साथ। अब हम उसको एक्सरे ऑटो रेडियोग्राफी के साथ देखेंगे और उसका एक ऑटो रेडियोग्राफ क्रिएट करेंगे, जिससे हमें पता चल जाएगा कि जो हमें सैंपल क्राइम एरिया पे मिला था वो कौन से पर्सन के साथ मैच कर रहा है, ठीक है। वो जो ऑटो रेडियोग्राफ होगा वो हमें अलग अलग पैटर्न शो करेगा, मतलब अलग अलग बैंड दिखाएगा। मतलब जो बैंड जो है वो हाइब्रिडाइज्ड हुए है वो चमकेंगे, वो ब्राइट बैंड्स होंगे, और जो वो दूसरे होंगे वो डार्क बैंड्स होंगे। इस प्रकार जो है डीएनए का जो जेनेटिक मेकअप जो है वो रिफ्लेक्ट होगा उस ऑटो रेडियोग्राफ में, ठीक है। अब हम डायग्राम के थ्रू देखते हैं कि किस प्रकार से ये DNA Fingerprinting का प्रोसेस होता है, ठीक है। अब ये है सैंपल जो हमें क्राइम एरिया से मिला था, ठीक है। ये ब्लड सैंपल है, इसमें क्या है, इसमें डीएनए है। अब हम इस जो ये जो सैंपल है इससे हम डीएनए को निकालेंगे। डीएनए की एक्सट्रैक्शन हो गई, उस डीएनए को एक्सट्रैक्ट कर लिया हमने और हमारे पास ये डीएनए आ गया। डीएनए इस तरह से थ्रेड की फॉर्म में आ गया। अब इतना लंबा डीएनए है, इसको तो छोटे छोटे पीसेस में डिवाइड करना पड़ेगा, तो इसके लिए हम मॉलिक्यूलर सीजर को यूज करेंगे। मतलब एक कैंची लेंगे, मॉलिक्यूलर सीजर जिसको हम बोलते हैं, उसको हम लेंगे और उससे इस जो लॉन्ग थ्रेड है डीएनए का, इसको छोटे छोटे पीसेस में कट कर देंगे। हमारे पास ये छोटे छोटे फ्रेगमेंट्स आ गए डीएनए के, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इन छोटे छोटे फ्रेगमेंट्स को भी सेपरेट करेंगे। इससे भी हमें ये सब तो हमारे काम के नहीं है, हमारे पास सिर्फ एक छोटी सी सीक्वेंस जो है हमारे काम की है, 0.1% जो डीएनए है वो हमारे काम का है। बाकी का जो डीएनए है इसको हम यहाँ से अलग कर देंगे। तो इसको अलग करने के लिए हम क्या करेंगे, हम इसकी इलेक्ट्रोफोरेसिस करवाएंगे, मतलब जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस जो होती है वो हम इसकी करवाएंगे। अब जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस करवाने के लिए हम जो ये डीएनए फ्रेगमेंट जो है, मतलब जो सैंपल है, ये इस तरह से नहीं होंगे फ्रेगमेंट, मतलब ये सैंपल होगा, ये जो सैंपल है उसको हम अपलोड करेंगे यहाँ पे। मान लीजिए ये है इलेक्ट्रोफोरेसिस की प्लेट, इसके ऊपर वेल्स बने हुए होते हैं, इस वेल में हम इस डीएनए के फ्रेगमेंट्स को डालेंगे। यहाँ पे हमने डाल दिया। अब हमने यहाँ से करंट अप्लाई किया, यहाँ पे मान लो नेगेटिव चार्ज है और यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है, तो हमने यहाँ से करंट अप्लाई किया। आपको पता है जो डीएनए होता है उसमें नेगेटिव चार्ज होता है, उसमें क्या हुआ, जो डीएनए के फ्रेगमेंट है वो पॉजिटिव चार्ज की तरफ भागेंगे। हमने यहाँ से करंट अप्लाई किया और जो डीएनए है वो यहाँ से मूव होना स्टार्ट हो गया और जो डीएनए के जो फ्रेगमेंट्स है वो यहाँ को चलना स्टार्ट हो गए। जो तो लंबे लंबे फ्रेगमेंट्स थे वो पीछे रह गए और जो छोटे थे वो आगे निकल गए, ठीक है। इस प्रकार जो शॉर्ट डीएनए सीक्वेंस जो हमारे को चाहिए होती है, जो सैटेलाइट डीएनए हमारे को चाहिए था वो हमारे को मिल गया, ठीक है, वो इस पोजीशन पे आ गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इस जो ये जो प्लेट है इलेक्ट्रोफोरेसिस की जो प्लेट है, इसको ऊपर, इसके ऊपर जो सीक्वेंस है डीएनए की उसको हम ट्रांसफर करेंगे नाइलॉन मेम्ब्रेन के ऊपर। अब हमने इस सीक्वेंस को ट्रांसफर कर दिया नाइलॉन मेम्ब्रेन के ऊपर, ठीक है। मान लीजिए ये है इलेक्ट्रोफोरेसिस की प्लेट, इस प्लेट के ऊपर जो है वो फ्रेगमेंट जो है वो अलग अलग हो गए हैं। अब उस सीक्वेंस को हमने ट्रांसफर करना है इसके ऊपर, ये है नाइलॉन मेम्ब्रेन की शीट। अब हमने इसको इसके साथ चिपका दिया, ठीक है, और जो सीक्वेंस इसके ऊपर थी वो इसके ऊपर आ गई, मतलब वो जो बैंड्स थे डीएनए के वो यहाँ से इसके ऊपर चिपक गए, ठीक है। अब जो हमारे पास जो सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए जो हमें इस यहाँ पे मिल गया है उसको हम ट्रांसफर करेंगे इस शीट के ऊपर। अब हमें जो ये सीक्वेंस थी डीएनए की इलेक्ट्रोफोरेसिस प्लेट पे वो हमें मिल गई है नाइलॉन मेम्ब्रेन के ऊपर, ठीक है। यहाँ से हमने सीक्वेंस ले ली। अब उस सीक्वेंस को हमने देखना है, हमारे को पता नहीं है कि कौन से बैंड कहाँ पे दिख रहे हैं, उसको देखने के लिए हमने प्रोब्स डिजाइन किए, सिंगल स्ट्रैंडेड प्रोब्स की डिजाइन किए। वो जो प्रोब्स है वो इस सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए के साथ चिपक जाएंगे, ठीक है, मतलब जहां जहां पे जो ये सीक्वेंसेस जो है उसके साथ चिपक जाएंगे। मतलब जो इसके ऊपर जो सीक्वेंसेस है, जो जिसकी हमें जरूरत है, जिसके बारे में हमें पता लगा करना है, वो सीक्वेंस जो है उसके अपोजिट जो स्पेयर्स होंगे उसके हम प्रोब्स तैयार करेंगे। मैंने आपको पीछे थ्योरी में ये सारा डिस्कस किया है। उसके हमने प्रोब्स डिजाइन कर लिए, उन प्रोब्स को इसके साथ चिपकाना है, मतलब उन प्रोब्स को हमने रेडियो लेबल कर लिया है, उसके ऊपर हमने इस तरह से डाई लगाई है कि वो वहां पे चिपकने के बाद जो है वो चमकेंगे, ठीक है। मतलब जो प्रोब्स है उसको हमने डाई के साथ मिक्स किया है जो चमक रही है, ठीक है। अब जब वो प्रोब उस डीएनए सीक्वेंस के साथ चिपकेंगे, मतलब उसके साथ वो हाइब्रिडाइज होंगे, तो उस सीक्वेंस पे जहां पे वो चिपके हैं वो चमकेगी, वो जो एरिया है वो चमकेगा। इसके बाद जो ऑटो रेडियोग्राफ होगा वो कुछ इस तरह से दिखाई देगा, ठीक है।
अब जो डीएनए की सीक्वेंस है वो कुछ इस तरह से है, ठीक है। जो हमने प्रोब्स डिजाइन किए थे वो इसके साथ चिपक गए हैं। अब जो ये सीक्वेंस है इसको हमने मैच करना है कि किसके साथ मैच हो रही है। अब इसके साथ तो ये मैच नहीं हो रही है, ये वाली सीक्वेंस जो है वो बी के साथ मैच हो रही है। मतलब जो क्राइम हुआ था वहां पे जो हमें ब्लड सैंपल मिला वो किसके साथ मैच हो रहा है, वो पर्सन बी के साथ मैच हो रहा है, मतलब इसी ने वो मर्डर किया था, ठीक है। तो इसी प्रकार से जो ये DNA Fingerprinting का प्रोसेस है वो लेबोरेटरी में परफॉर्म होता है। अब हम बात करेंगे जो DNA Fingerprinting है इसकी कौन कौन सी एप्लीकेशंस है, ये कहाँ पे यूज होती है। So applications of DNA fingerprinting कौन कौन सी है। फॉरेंसिक साइंस में इसका यूज होता है। आपको मैंने बताया कि जिस प्रकार से जो मर्डर केसेस होते हैं या रेप केसेस होते हैं उस केस में भी जो DNA Fingerprinting है वो यूज होती है, ठीक है। सो DNA Fingerprinting के लिए हम सैंपल कहाँ कहाँ से कलेक्ट कर सकते हैं, हम ब्लड से ले सकते हैं, हेयर से ले सकते हैं, सलाइवा से ले सकते हैं, स्पर्म से ले सकते हैं, बॉडी के किसी भी टिश्यू सेल से ले सकते हैं। आपको पता है कि बॉडी का हर एक सेल जो है उसके अंदर जो है डीएनए होता है, तो हम किसी से भी ये DNA Fingerprinting के लिए जो सैंपल कलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। दूसरी इसकी जो एप्लीकेशन है वो है पर्सनल आइडेंटिफिकेशन, ठीक है। मतलब जो एक पर्सन की आइडेंटिफिकेशन होती है उसके लिए भी हम DNA Fingerprinting यूज कर सकते हैं। मतलब ये एक तरह का जेनेटिक बार कोड होता है जिससे जो है हम एक पर्सन की जो आइडेंटिटी है उसका पता लगा सकते हैं, ठीक है। तीसरा है डिटरमाइनिंग पैटर्निटी एंड मैटरनिटी। मतलब जो DNA Fingerprinting है इसका हम पैटर्निटी टेस्टिंग के लिए और मैटरनिटी टेस्टिंग के लिए यूज कर सकते हैं। जिस प्रकार मैंने आपको बताया कि अगर एक पर्सन है उसका बच्चा जो है वो खो गया है कहीं पे या फिर वो उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, तो उस केस में भी हम क्या करते हैं, उन पर्सन का जो है DNA Fingerprinting करवाते हैं उनके डीएनए की, और इस प्रकार हम पता लगाते हैं कि कौन इस बच्चे के माता पिता है, ठीक है। सो आपने टीवी सीरियल्स में ये बहुत बार सुना होगा, तो उन केसेस में जो है DNA Fingerprinting का यूज होता है, ठीक है। क्योंकि जो पेरेंट की जो वी एंड टी आर जो सीक्वेंस है वो उसके बच्चे के साथ मैच होती है, ठीक है। नेक्स्ट जो एप्लीकेशन है DNA Fingerprinting की वो है डायग्नोसिस ऑफ हेरिडिटरी डिसऑर्डर्स, ठीक है। आपको पता है कुछ ऐसी डिजीजेस भी होती हैं जो हमें हमारे पेरेंट्स से ट्रांसफर होती है, जो मतलब एक पेरेंट में अगर कोई डिजीज है तो आगे वो बच्चे में ट्रांसफर हो जाती है। तो उस केसेस में क्या होता है, उन डिजीजेस का डायग्नोज करने के लिए भी DNA Fingerprinting का यूज होता है, ठीक है। इसको हम न्यू बॉर्न बेबी में भी यूज़ कर सकते हैं या फिर जो प्री नेटल चिल्ड्रन है, मतलब जो अभी पैदा नहीं हुआ है उस केस में भी हम DNA Fingerprinting का यूज़ कर सकते हैं। हेरिडिटरी डिसऑर्डर्स के एग्जाम्पल्स हैं जैसे कि haemophilia, sickle cell anaemia, thalassaemia and cystic fibrosis. ये कुछ ऐसे डिसऑर्डर्स हैं जो हेरिडिटरी है, मतलब ये पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में ट्रांसफर होते हैं, ठीक है। और अल्जाइमर्स भी एक ऐसी डिजीज है जिसमें जो इंसान है उसको उसकी याददाश्त जो है वो चली जाती है।
उस केस में भी क्या होता है, ये जो डिजीज़ होती है ये भी ट्रांसफ़र हो सकती है आगे बच्चों में, तो इसको डायग्नोज करने के लिए भी DNA Fingerprinting का यूज़ किया जाता है। सो नेक्स्ट जो एप्लीकेशन है DNA Fingerprinting की वो है creation of treatment for inherited diseases. ठीक है, कई डिजीजेस ऐसी होती है जो अपने पेरेंट्स से हमें मिली होती है, मतलब वहां से हमारे अंदर ट्रांसफर होती है। तो उन केसेस में क्या होता है, उन डिजीजेस के ट्रीटमेंट को तैयार करने के लिए भी DNA Fingerprinting की जरूरत पड़ती है। ठीक है, सो डीएनए फिनोटाइप जो link to disease can be identified by examining the DNA fingerprints of family members. ठीक है, help in examining the history of particular disorder. ठीक है, आपने सुना होगा कि कुछ ऐसे लोग होते हैं, फॉर एग्जांपल जैसे नाइट ब्लाइंडनेस की डिजीज होती है, मान लो कोई बच्चा है वो नाइट ब्लाइंड है, ठीक है, वो नाइट ब्लाइंडनेस उसमें जो है वो उसके पेरेंट्स में नहीं है मान लो आपको, तो हमारे अंदर ये सस्पेंस होगा कि ये जो डिजीज है ये कहाँ से ट्रांसफर हुई। ठीक है, उसके पेरेंट्स में तो नहीं है, तो उसकी हिस्ट्री का पता लगाने के लिए हम उसके ग्रैंड पेरेंट्स के बारे में पता करेंगे। उनके जो ग्रैंड पेरेंट्स होंगे उनको हम एनालाइज करेंगे, उनके डीएनए को एनालाइज करेंगे, तो उससे हमें पता चलेगा कि ये जो डिजीज है ये इसकी इनहेरिटेड है, मतलब ये इसी की फैमिली से ट्रांसफर हुई है। तो उसमें क्या होता है, उसमें भी DNA Fingerprinting का यूज होता है। नेक्स्ट जो एप्लीकेशन है DNA Fingerprinting की वो है डिटेक्शन ऑफ एड्स। ठीक है, आपको पता है जो एड्स होता है वो भी हेरिडिटरी होता है, वो भी पेरेंट्स से बच्चों में ट्रांसफर हो सकता है। ठीक है, सो इस केस में क्या होता है कि जो एचआईवी जो वायरस होता है, मतलब जो एचआईवी है जो उसको कॉज करता है एड्स को, उसकी जो सीक्वेंस होती है उसमें जो आरएनए की जो सीक्वेंस है उसको कंपेयर किया जाता है जो जिसमें वो एड्स की डिजीज है, मतलब जिसको एड्स है उसके सैंपल के साथ, मतलब एक इंडिविजुअल है उसमें एड्स है, उसका सैंपल लेंगे और उसको कंपेयर करेंगे H I V R N A के सैंपल के साथ। ठीक है, तो इससे हमें पता चल जाएगा कि जो वो इंडिविजुअल है उसको एड्स है। ठीक है, सो जो डिटेक्शन ऑफ एड्स में भी DNA Fingerprinting को यूज किया जाता है। सो, मैंने आपको बताया कि किस तरह से जो DNA Fingerprinting का प्रोसेस है वो परफॉर्म होता है और उसकी क्या क्या एप्लीकेशंस है। ये थी कुछ एप्लीकेशंस ऑफ DNA Fingerprinting. अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। Thank you for watching.